दिर्वा आप वागत है आपका आज हम जानेंगे कि आपका जो लेपटॉप का यह ऑपके डैस्टॉप का जो ड्राइव का लेटर होता है वह सी ड्राइव से क्यों इस्टारट होता है वहां पर चब हब आपड़ेक लेटरा होता है अथको सबक चेन कर सकते हैं लेकिन, c ही क्यों होता है जब हमारे आलफबेट एसे इसार्ट होते हैं तो इसका रीजन हम देखते हैं लेक्त आज के टाइम या CD, DVD या और भी कोछ, आपके मेंबूरी का, आपके मोवाइल के मेंबूरी, लेकिन पहले के टाइम में, पहले के जमाने में, ये सब चीज़े नहीं होती थी, यानि हार्डिस्क के साथ में, आप क्या यूज़ करते थे, फ्लॉपी डिस्क, तो फ्लॉपी डिस्क के लिए, फ्लॉपी डिस्क भी दो ट्राइब की होती थी, एक चोटी होती थी, एक बड़ी होती थी, तो इसे चोटी होती थी सबसे, उसका साइज होता था, 3.5 इंचेस, साड़ती निंच की होती थी, एक ड्राइब कहलाती थी, और उससे बड़ी होती थी, एक सबापांच इंच की, होती थी वो drive B कहलाती थी तो पहली drive हो गई यानि पहली आपकी जो storage drive letter हो गया वो गया A 13-inch की floppy के लिए और 75-inch की 5.25-inch की floppy drive होती थी उसके drive letter हो गया B और उसके बाद इतनी हार्ड़िस्ट हैं आपकी हार्ड़िस्ट के तो अब क्यों यूज हो रहा है अब क्यों अभी भी सी ड्राइव से ही आ रहा है आप तो आना चाहिए ए ड्राइव से ही इसका रीजन यह है कि आपने मालीजे डेक्श्ट पर्चिस किया तो क्या इस बास की गारुंटी है कि आप ए ड्राइव यानि फ्लॉपी ड्राइव वो वाली जो यूजर नहीं करेंगे नहीं आप यूजर कर सकते हैं आप एक ड्राइव पर्चिस कर ला ही है OS क ट्राइव ड्राइव रीडर पर्चिस कर ला ही है और आप एड्राइव यानि कि additional drive येक्श्ट यूज नहीं करेंगे तो वहाँ पर वो ए ड्राइव आना शूरू हो जाएगा लेकिन अभी उसको पता नहीं है इसलिए सी ड्राइव लिखा रहता है तो यह बेसिक रीजन है जिसकी वेरे से वह सी ड्राइव से लिखा वह आता है आपकोस आप इसको शेरिण कर सकते हैं ए ड की ड्राइव मुझे लगता है आपको यह जानकर अच्छा लगा होगा इस वीडियो को देखने के लिए लाइक करने के लिए शेर करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद